नमस्ते बच्चों, चलिए आज की कक्षा की शुरुआत कर रही हूँ। इसके पहले बच्चों हमने ग्रामर में एडजेक्टिव हिंदी में विशेषण सीखा था, जिसमें जिसकी परिभाषा है, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं वे विशेषण कहलाते हैं। सरल भाषा में जो भी आपको किसी चीज़ की विशेषता, क्वालिटी बताता है, वह शब्द विशेषण होता है। हमने विशेषण के चार प्रकार देखे थे, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाण, परिणामवाचक और सार्वनामिक। बच्चों, गुण में वो क्या करते हैं, हमारे अंदर के गुण या उस चीज़ के गुण दर्शाते हैं। संख्या में संख्या के द्वारा उसकी बड़ाई मतलब उसके गुण बताए जाते हैं। परिणाम में वो कैसा है, इस पे मतलब कुछ अधिक ऐसा परिणाम और सार्वनामिक मतलब संज्ञा की विशेषता। बच्चों, इसके भी भाग है अलग अलग, मैंने आपको बताया था। आज हम इतना ही देखेंगे और इसके आगे आज आपको क्या करना है, देखिए, लिखना है विशेषण। नीचे दिए गए वाक्यों में विशेषण शब्द को रेखांकित करो। मैंने आपको कुछ वाक्य दिए हैं, आपको क्या करना है, विशेषण शब्द को उसमें अंडरलाइन करना है। तो पहला है, यह तालाब बहुत बड़ा है। जो आपको लगता है कि वह तालाब की विशेषता बता रहा है, आपको उसको अंडरलाइन करना है। शरबत मीठा है, आपको विशेषण पर। बतख में तीन बतख तैर रहे हैं। चौथा, घास का रंग हरा है। पांचवा, ठंडी हवा चल रही है। एक किलो टमाटर दो। सातवां, हिरन सुंदर है। आठवां, राधा बहुत मोटी है। नौवां, पेड़ पर रसीले फल लगे हैं। दस, रमेश तीसरी रमेश तीसरी कक्षा का विद्यार्थी है। बच्चों, ये जो बतख में तीन बतख तैर रहे हैं, तो यहाँ पे तालाब होना चाहिए। आपको मैं पीडीएफ से लिखने दूंगी, पीडीएफ में आपको सही मिलेगा, पीडीएफ देख के ही लिखोगे, ठीक है। यहाँ पे है ग्यारहवा, रोहन बहादुर लड़का है। रोहन क्या है, बहादुर लड़का है। तो बहादुर, चलिए बता दिया मैंने, बहादुर उसका विशेष विशेषता है। आसमान नीला है। इंद्रधनुष में सात रंग है। चौदहवा, कार लाल रंग की है। पांचवा, पंद्रहवा, एक दर्जन केले लाओ। तो आपको इन वाक्यों में, एक एक वाक्यों में जो भी विशेषता बताने वाला शब्द लगता है उसे क्या करना है, आपको रेखांकित करना है। मतलब रेखांकित मतलब अंडरलाइन करना है। देखिए, जैसे कार, कार है पर वो कौन से रंग की है, लाल, तो लाल उसकी विशेषता है। इंद्रधनुष में सात रंग होते हैं, सात उसकी विशेषता है, क्योंकि इंद्रधनुष में आठ नौ रंग नहीं होते, उसकी विशेषता यही कि उसमें सात रंग होते हैं। तो आप लोग ऐसे सेंटेंस को समझो और उसके विशेषता के नीचे अंडरलाइन करो। बच्चों, ये करने के बाद जैसे मैंने एक एक लाइन छोड़ के लिखा है, आप भी वैसे एक एक लाइन छोड़ के लिखोगे। मैं फिर कह रही हूँ कि इसमें थोड़ी सी मिस्टेक हुई है कि जैसे बतख में तो यहाँ पे तालाब में तीन होने चाहिए तो मैं आपको पीडीएफ दूँगी। पीडीएफ के थ्रू आप लिखोगे तो पीडीएफ में क्या आपको सही मिलेगा? लिखो और सफ़ाई से लिखो, अंडरलाइन करो। मैंने अभी जितनी भी कॉपीज़ चेक किए बच्चों, उसमें बहुत से ऐसे हैं कि आप लोग ने अंडरलाइन नहीं करे, किसी ने उत्तर ही नहीं लिखा है तो ऐसा नहीं करना है। आपको कॉपी तुरंत की तुरंत उसी दिन का काम उसी दिन कंप्लीट करना है। अब अगली कक्षा में मैं आपको वह देश कौन सा है इसके प्रश्नोत्तर दूंगी। हम अगली कक्षा में मिलेंगे। धन्यवाद।